क्या रूस की पनडुब्बी से पूरी दुनिया के इंटरनेट को खतरा है? क्या रूसी सबमरीन के कारण विश्व भर में संचार का आदान प्रदान थम सकता है? आखिर ब्रिटेन ने रूस को यह अल्टीमेटम क्यों दिया कि रूस की पनडुब्बी से अगर एक भी कम्युनिकेशन केबल टूटी तो इसे युद्ध का सिग्नल माना जाएगा? क्या कम्युनिकेशन केबल के बहाने रूस और ब्रिटेन के बीच वॉर बेल बज चुकी है?
क्या आर्कटिक सागर में युद्ध की नई बिसात बिछ रही है? क्या 22 में ब्रिटेन और रूस के बीच युद्ध होने वाला है? ये सवाल इसलिए उठे हैं क्योंकि ब्रिटेन ने रूस को चेतावनी दी है, रूस की बढ़ती समुद्री ताकत को लेकर चिंता जताई है। ब्रिटेन के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी CDS sir Tom Redkin ने कहा है, रूस ने पिछले 20 साल में पनडुब्बियों और पानी के नीचे की गतिविधियों में इजाफा किया है। इससे पूरी दुनिया का रियल टाइम कम्युनिकेशन सिस्टम जोखिम में पड़ सकता है। रूस इसके आधार पर दुनिया भर के देशों को ब्लैकमेल भी कर सकता है। ब्रिटेन के CDS ने रूस को यह भी चेतावनी दी कि अगर रूस ने पानी के भीतर महत्वपूर्ण कम्युनिकेशन केबल्स को काटा तो इसे युद्ध की कार्रवाई माना जाएगा। आखिर पुतिन के मुल्क से ब्रिटेन की नई अदावत की वजह क्या है? यूरोप के दो मुल्कों के बीच तलवारें क्यों खींचती जा रही हैं? इसे जानने के लिए थोड़ा फ्लैशबैक में चलना होगा। दरअसल 2 साल पहले आर्कटिक महासागर में रूस की पनडुब्बी और ब्रिटेन के युद्धपोत के बीच टक्कर हुई थी। रूसी हंटर किलर पनडुब्बी को ट्रैक करने के दौरान HMS Northumberland उससे टकरा गया था। इस टकराव ने युद्धपोत के सोनार सिस्टम को हिट किया था। इस घटना को ब्रिटेन के चैनल 5 की टीवी क्रू ने एक शो की शूटिंग के दौरान रिकॉर्ड कर लिया था। बीते साल भी यूके के रक्षा सचिव बेन वालेस ने चेतावनी दी थी कि रूसी पनडुब्बियां कथित तौर पर ब्रिटेन की पूरी तटरेखा का चक्कर लगा रही हैं। इसके बाद से ब्रिटेन ने भी वहां सैन्य तैनाती बढ़ा दी है। ब्रिटेन ने साइप्रस में अपने एयरफोर्स स्टेशन अर्कोटीरी पर अवाक्स को तैनात किया हुआ है। ये एयरक्राफ्ट साइप्रस से उड़ान भरकर रूस की हवाई सीमा की निगरानी कर रहे हैं। मतलब नए साल में ब्रिटेन और रूस के बीच टेंशन बढ़ती जा रही है। रूस की बढ़ती ताकत ब्रिटेन की नई चिंता का कारण बन रही है। इसीलिए ब्रिटेन ने दो टूक कहा है, अगर रूस ने पानी के भीतर महत्वपूर्ण कम्युनिकेशन केबल्स को काटा तो इसे युद्ध की कार्रवाई माना जाएगा। Bureau report, TV9 Bharatvarsh.
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।